नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, आने वाले 24 घंटों में यानी कि दिनांक 5 जुलाई 2023 का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए, आखिर ऐसी कौन सी घटनाएं हैं जो आज आपके जीवन में घटेगी, इस वीडियो में हम आपको यही बात बताने वाले हैं। तो मित्रों, हमारी इस छोटी सी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। आइए सबसे पहले अगर हम नज़र डालते हैं पंचांग पर, तो आप सभी को मित्रों बता देते हैं कि 5 जुलाई को बुधवार का वार है। साथ में मित्रों श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है और इस वक्त अश्लेषा नामक नक्षत्र का निर्माण हो रहा है। वहीं मित्रों व्यातिपात नामक योग भी बन रहा है, जो कि बड़ा ही शुभ योग है। मित्रों अगर बात करें सूर्य की स्थिति की, तो सूर्य तो वृषभ राशि में ही विराजमान रहेगा, लेकिन दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह मित्रों धनु राशि पर संचार करेगा। तो अब ऐसे में अंतरिक्ष में उपस्थित समस्त ग्रह गोचर की चाल का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, इस वीडियो में हम आपको यही सारी जानकारी प्रदान करने वाले हैं। तो मित्रों हमारी इस छोटी सी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र लेकर आए हैं जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। तो आइए मित्रों, सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में 7 बार ओम गण गणपतये नमः अवश्य ही लिख दीजिएगा। तो आइए मित्रों, अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना इस वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि कुछ लोग ज्ञान में मुझसे श्रेष्ठ हैं, कुछ लोग मुझसे संस्कार में श्रेष्ठ हैं, कुछ लोग मुझसे बल में श्रेष्ठ हैं, कुछ लोग मुझसे धन में श्रेष्ठ है और कुछ लोग मुझसे सेवा कार्य में श्रेष्ठ है। इसका मतलब प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी रूप में मुझसे श्रेष्ठ अवश्य है। इसलिए मित्रों, श्रेष्ठ व्यक्तियों को जिसने मैंने कुछ ना कुछ सीखा जरूर है और अपने मानव स्वरूप को निखारा है, इसलिए हमें जीवन में उन लोगों को बहुत प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि हम अपने जीवन में कुछ न कुछ लोगों से कुछ न कुछ जरूर सीखते हैं। तो आइए गुरु जी के इस ज्ञान को अपने जीवन में अमल करते हुए मित्रों आगे बढ़ते हैं 24 घंटों के समय अंतराल की ओर। समय बहुत शुभ चल रहा है मित्रों। आप सभी को बता देते हैं कि इस वक्त बेकार के विवादों से दूर रहकर अपने जीवन को सुखमय, शांतिमय तरीके से व्यतीत करें। मित्रों, आपने पिछले समय में भी अपने लोगों के साथ व्यवहार में तीखापन अपनाया था। इस बार आपको वह गलती नहीं करना है। साथ ही समय खुशी से बीतेगा। अपने प्रति आत्मनिरीक्षण से आपके कई उलझे हुए कामों को व्यवस्थित करने का अवसर मिलेगा। अगर घर के रखरखाव में बदलाव संबंधित कोई योजना बन रही है तो उस पर गंभीरता से विचार करें, क्योंकि मित्रों इस वक्त रखरखाव से संबंधित योजनाएँ कोई छोटी मोटी और सरल नहीं रहेगी। आपको बता देते हैं कि मित्रों के साथ भी आपका मेल मुलाकात सफल रहेगा। मित्रों के साथ जुड़कर आप जीवन में बहुत कुछ पा लेंगे और मानसिक सुकून बनाए रखने के लिए जरूरी है कि बीती हुई नकारात्मक बातों को वर्तमान पर हावी बिल्कुल भी ना होने दें। मित्रों, जो बातें बीत चुकी है उन्हें भूल जाएं, क्योंकि बीती हुई नकारात्मक बातें केवल आपको दुख देगी और दुख के सिवा और कुछ नहीं देगी। तो अब आपको मित्रों कोई हक नहीं है कि आप बैठे-बैठे दुखी हो और नकारात्मक बातों में ही खोए रहें। अहम की वजह से भाइयों के साथ कुछ वाद विवाद हो सकता है, परंतु हर समस्या का आप अपनी व्यवहार कुशलता द्वारा समाधान निकाल ही लेंगे। मित्रों, कभी-कभी कुछ झगड़े अहम की वजह से शुरू होते हैं, तो आप में यह अहम जो है बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि सब कुछ मैं ही हूँ और सब कुछ मुझे ही करना है। परिवार मित्रों एकत्र तब होता है जब सब लोग मिलकर परिवार को बनाते हैं। ठीक उसी प्रकार मित्रों, आपको भी बता देते हैं कि आप में अहम की भावना नहीं आने देनी चाहिए, सबको अपना समझना चाहिए। बिजनेस में लेन देन बहुत सोच विचार कर करें मित्रों, क्योंकि बिना सोचे समझे यदि आपने किसी से पैसों का लेन देन किया तो वह पैसा डूब सकता है। जल्दबाजी में निर्णय लेने से नुकसान भी हो सकता है मित्रों, और किसी प्रकार की भी पार्टनरशिप करने की योजना को मित्रों थोड़ा सा स्थगित रख दें, क्योंकि बेहतर यही होगा कि आप थोड़ा सा ज्ञान और ले लें कि पार्टनरशिप में काम कैसे किया जाता है। मित्रों, यदि आपको अपने पार्टनर पर भरोसा है तभी पार्टनरशिप करें। इस समय वित्तीय मामलों में सुधार आएगा और बैंकिंग सेक्टर में जो जातक काम कर रहे हैं वह अपना टारगेट पूरा कर लेंगे। पति पत्नी के आपसी तालमेल से घर में सुख शांति का माहौल रहेगा और मित्रों प्रेम संबंधों में भी नज़दीकियां बनी रहेगी। इन्फेक्शन अथवा त्वचा संबंधित कोई परेशानी बढ़ सकती है तो वर्तमान वातावरण से अपना बचाव अवश्य रखें। साथ ही मित्रों, परिवार को आप अपने प्रेम संबंधों के बारे में बता सकते हैं। थोड़ी सी कन्या पक्ष की तरफ से दिक्कत देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ मित्रों, धीरे धीरे सभी दिक्कतें दूर भी होगी। तो आइए अब हम आपको बताते हैं मित्रों कुछ चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। तो मित्रों, जैसा कि आप सभी को चल बता देते हैं कि सावन के किसी भी बुधवार, यानी कि मित्रों सावन चार तारीख से शुरू है, तो सुहागन महिलाएं हरे वस्त्र पहनकर, हरी चूड़ियां धारण करके और मेहंदी लगाने के बाद हरे साबुत मूंग दाल, कम से कम ढाई सौ ग्राम मूंग हो, पक्षियों को डालती है या गाय या गाय के बछड़े को खिलाती है, तो समझो सोया हुआ भाग्य जाग गया। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहता है और परिवार में खुशहाली आती है। वहीं मित्रों, एक और छोटा सा उपाय यह भी है कि जब कोई काम ना बन रहा हो तो सात मंगलवार और सात शनिवार को दूध में कुछ बूंदे शहद डालकर शिवलिंग का दुग्धाभिषेक करें। ये प्रयोग केवल मंदिर में करें। इस उपाय से आपकी सारी मनोकामनाएं पूरे होने लगती है और सारी समस्याएं समाप्त हो जाती है। मित्रों, इस वीडियो में हमने आपको जो उपाय बताए हैं अवश्य कीजिएगा। दैनिक राशिफल और ज्ञानवर्धक वीडियो और चमत्कारी उपाय अगर आपको चाहिए तो चैनल से जुड़ना होगा। मित्रों, जुड़ने के लिए कुछ पैसा नहीं लगाना है, सिर्फ सब्सक्राइब कर देना है। वीडियो अच्छी लगी हो आशा करते हैं मित्रों हम आपसे कि वीडियो को लाइक कर दिया होगा और कमेंट बॉक्स में मित्रों जय श्री महाकाल अवश्य ही लिख दीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो।